नमस्कार साथियों, मैं आर के मिश्रा Engineers Adda पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, आप लोगों को पता है कि एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया में बहुत ही बम्पर वैकेंसी आई है, specially for BSc aspirants and BTech students के लिए। गाइस, इस नोटिफिकेशन में मैं बात करूंगा क्या एग्जामिनेशन पैटर्न रहेगा, क्या सिलेबस रहेगा, कौन सी ऐसी रणनीति है जिससे हम इस एग्जाम को क्या कर सकते हैं, क्रैक कर सकते हैं। कुछ ऐसे कंफ्यूजन जो एलिजिबिलिटी को लेकर के हैं बच्चों के बीच में, वो देखिए, अगर इंपॉर्टेंट बात करूं तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चार सौ छियानवे वैकेंसी है, राइट। और इसमें क्वालिफिकेशन को लेकर के बहुत सारे कंफ्यूजन है। तो देखो, full time regular degree of three year, मतलब बीएससी। अगर आपने बीएससी कर रखा हो और उसमें फिजिक्स और मैथमेटिक्स एज ए सब्जेक्ट है तो आप एलिजिबल हो, राइट। दूसरा एक ऑप्शन और है, फुल टाइम आपका बैचलर डिग्री इन इंजीनियरिंग, किसी भी ब्रांच से आपने बीटेक कर रखा हो तो भी एलिजिबल हो, लेकिन उसके लिए कंडीशन है आपके पास, क्या, physics and mathematics as a subject in semester, right. अब अगर आप बीटेक किए हो चाहे बीएससी के हो, टेंथ अथवा ट्वेल्थ स्टैंडर्ड पे अगर आपने science sorry English as a subject write मतलब रीड और राइट दोनों फॉर्मेट में आपने पास किया होगा तो आपका आप एलिजिबल हो। मतलब ये कि सिंपल पढ़ने तो आता ही है यार आप लोगों को, सिंपल जो एक सब्जेक्ट आपका इंग्लिश का होना चाहिए टेंथ या ट्वेल्थ दोनों में से किसी एक में हो, दोनों में तो और अच्छी बात है। अब यहाँ पे एयर ट्रैफिक कंट्रोल का, अब बच्चे बोलेंगे sir BTech diploma lateral entry के लोग भर सकते हैं कि नहीं, तो सिंपल सी बात है यार, यहाँ पे डिप्लोमा में अगर आपने फिजिक्स और मैथमेटिक्स अगर आपने पढ़ रखा हो और आप ट्वेल्थ लेवल में या टेंथ लेवल में इंग्लिश एज ए सब्जेक्ट पढ़ाओ तो आप एलिजिबल हो, अदरवाइज नहीं एलिजिबल हो, क्योंकि क्राइटेरिया को। और दूसरा मैक्सिमम एज लिमिट तीस साल है और यही डेट हमारा है, इस डेट के पहले आपकी डिग्री मस्ट बी कंप्लीट होना चाहिए। आप लोगों के मन में सवाल होगा ना, फाइनल ईयर के लोग एलिजिबल होंगे कि नहीं, तो आपकी रिजल्ट अगर इस डेट के पहले आ जा रहा है तो आप एलिजिबल हो। अगर अभी फाइनल ईयर में हो और इस डेट के पहले आपका रिजल्ट आ जा रहा हो तो आप एलिजिबल हो। दूसरा, एप्लीकेशंस की फीस एक ग्यारह से लेकर तीस ग्यारह तक जाएगी और सैलरी स्ट्रक्चर ऐसा नहीं चालीस हजार, ये बेसिक पेमेंट है। इतने सारे बेनिफिट्स मिलेंगे आप लोगों को, जिसमें thirty five percent dearness allowance, perk and basic H R A और तमाम तरह के हमारे बेनिफिट्स यहाँ पे इंक्लूड है। इंपॉर्टेंट चीज ये है दोस्तों कि सिर्फ इंडियन लोग ही इसको अप्लाई कर सकते हैं और ये देखो मैंने आप लोगों को बता ही दिया, राइट। और फिर उसके बाद फोटोग्राफ का हमारा बीस से लेके पचास के भी हमारा इतना होना चाहिए और ये सारी चीजें हमारी अलाउड नहीं है, बाद में आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। और सिग्नेचर को लेकर के ये है और ये है, याद रखना कि प्लेन पेपर में ब्लैक पेन से सिग्नेचर करना है, फोटो में कोई डेट वगैरह मेंशन नहीं करना, बट तीन साल से तीन महीने से पुराना नहीं होना चाहिए। बाकी एप्लीकेशंस की फीस एक हजार रुपये है। और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि इस पूरे इंटायर सिलेबस को हम कैसे कवर करने वाले हैं। देखो, अगर मैं आपको बोलूं, आप सिंपल सी बात है यार, तो अब मैं अगर आप लोगों से बात करूं कि एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया का जो इंटायर सिलेबस है वो क्या है, देखो अगर मैं बात करूं इंग्लिश का 20 क्वेश्चंस रहेंगे 20 मार्क्स के, जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के 15 क्वेश्चंस, न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड के 15 क्वेश्चंस और जनरल नॉलेज के 10 क्वेश्चंस। बाकी रेस्ट ऑफ द क्वेश्चंस 30-30 तक क्वेश्चंस आपका फिजिक्स और मैथमेटिक्स का रहेगा। देखो यहाँ पे अगर आप पहली बार दे रहे हैं तो मैं एक खास बात बताना चाहता हूँ, क्योंकि airport authority of India exam बहुत जल्दी करा देता है और आपको मैं बोलूँ कि आपको एक भी दिन लगाना नहीं है। यदि आपको एटीसी एग्जाम को क्रैक करना है तुरंत अपनी प्रिपरेशंस को शुरू करो। अभी आपको भटकने वाले मोड में नहीं जाना है, आप आज से ही डिसाइड करो और अपनी प्रिपरेशन शुरू कर दो। और ये हमारा पूरा का पूरा इंटायर सिलेबस है गाइस। आप चाहो तो AAI ATC का लाइव प्लस रिकॉर्डेड बैच आप लोगों का है डेडिकेटेड, आप इसको ज्वाइन कर सकते हो। याद रखिएगा, ज्वाइन करने करते समय आप लोगों को जो कोड यूज करना है वो आपको यूज करना है Y201, है ना। You will get the maximum discount. और ये बैचेस हमारे यहाँ पे आपको रिकॉर्डेड फॉर्मेट में है, राइट। जैसे आप लोगों को AAI ATC JE का पूरा का पूरा बैच है और ये हमारा फिजिक्स का वीडियो कोर्स है, ये हमारा मैथमेटिक्स का वीडियो कोर्स है। देखो वीडियो कोर्स में है क्या, मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि देखो ये आपको प्रिपरेशंस में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। लास्ट टाइम हमारे बहुत सारे बच्चे जो सेलेक्ट हुए थे, कहीं ना कहीं एटीसी में हमने बहुत अच्छा रिजल्ट दिया और वीडियो कोर्स और हमारी लाइव क्लासेस बहुत ज़्यादा बेनिफिट किया। उसमें क्या है, आपको सारी सब जो भी चैप्टर्स आपके पूछे जाते हैं उसकी लाइव क्लासेस हैं, साथ में हर लेक्चर के नोट्स हैं, हर लेक्चर के क्या है नोट्स हैं, और इन डेप्थ हमारा कॉन्सेप्ट को समझाया गया, उस पर क्वेश्चंस भी कराया गया। तो मुझे लग रहा है कि अगर पुराने बच्चे वीडियो कोर्स का हेल्प लेकर के अपने सिलेक्शन को ले सकते हैं तो आप क्यों नहीं। इससे क्या होगा कि तुरंत आप लोग भटकोगे नहीं, तुरंत आप लोग भटकोगे नहीं और अपनी प्रिपरेशंस को सही ट्रैक पे लेकर के आओगे। आप कंप्लीट टेक और नॉन टेक का दोनों कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि आप लोगों को अराउंड मुझे लग रहा है 2000 के आसपास पड़ेगा। वाई देखो इससे भी अगर आपको प्राइस कम करना है तो ये कूपन कोड जरूर यूज कर देना, वाई दो सौ एक, तो ये आपको छह सौ रुपये का पड़ जाएगा, ये भी छह सौ रुपये का, ये 2000 का। तो just you have to go, सारे बैचेस के लिंक पे वीडियो के नीचे लगवा दूंगा। सवाल ये है दोस्तों कि एटीसी अगर आपको क्रैक करना है, एटीसी में पेपर का लेवल थोड़ा सा टफ होता है, कंपटीशन थोड़ा सा ज़्यादा होता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि पेपर आप क्रैक नहीं कर सकते हो। अगर आपने डेडिकेशंस दिखाया तो आप जरूर क्रैक कर जाओगे। और इसके लिए मैं यूट्यूब पे आप लोगों के लिए डेडिकेटेड क्लासेस भी लेकर के आ रहा हूँ। सेवन पी एम पे डेडिकेटेड हम आपको क्लास भी लेकर के आ रहे हैं, एक चीज़ याद रखिएगा। और बाकी जो भी हेल्प आप लोगों को और हमारी तरफ हमारे थ्रू हो सकता है वो सब देने की कोशिश करेंगे, तो ये आप लोग दिमाग में रखिएगा। नोटिफिकेशन से संबंधित जो भी कंफ्यूजन का विषय था, पैन इंडिया के लोग अप्लाई कर सकते हैं और जॉब लोकेशन भी आप लोगों का हर जगह हो सकता है। और ऐसा नहीं कि एटीसी और भी वैकेंसीज नहीं आएगी, और भी vacancy airport authority of India में आ सकती है एटीसी की। फिलहाल अभी हमारी इतनी जो हम कयास लगा रहे थे लास्ट टाइम से, वो आपका आ चुका है गाइस। तो कीप लर्निंग, कीप वॉचिंग, सारी कंफ्यूजन दूर है। अब एक वीडियो मैं करूंगा डिटेल्ड सिलेबस का, फिजिक्स और मैथमेटिक्स का, तो वो वीडियो मेरे साथ आप लोग कनेक्टेड रहो। आपको जो भी बेहतर गाइडेंस हो सकता है वो मैं दे रहा हूँ। अब हाँ, एक मैं आप लोगों को रूम प्रोवाइड कर दिया हूँ वीडियो कोर्सेज के, फिजिक्स और मैथमेटिक्स का, एक मैंने प्रोवाइड कर दिया आपको पूरे का, कि भाई आप ये ज्वाइन करके आप अपने कॉन्सेप्ट को आज से ही मजबूत करना शुरू करो। मैं आपको बताऊं, ये वाला ये कंप्लीट है भाई, ठीक है। तो thank you, keep learning, keep watching, अपना ख्याल रखिएगा। Thank you guys. Video अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, कोई भी कंफ्यूजन हो एक बार मुझे कमेंट में बता देना।